हेलो गुड इवनिंग गाइस, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल Career Nirmaan में। दोस्तों आज हम बात करेंगे DSSSB TGT maths male की expected cutoff के बारे में कि इसकी कट ऑफ क्या रहने वाली है और कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो इसकी कट ऑफ को डिफाइन करेंगी, नंबर ऑफ़ सीट्स कितनी थी उनका कंपैरिजन देखेंगे, पुरानी कट ऑफ को देखेंगे और उसके हिसाब से ही चीज़ों को ध्यान में रख के हम expected cutoff देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले कंपैरिजन करेंगे प्रीवियस ईयर में सीट्स कितनी थी और इस साल सीट कितनी है। यूआर की अगर बात करें तो पहले सीट 170 थी 2017 में, इस बार 388 हैं, तो काफ़ी सीटें बढ़ गई हैं। ओबीसी में तो लगभग 4 गुना सीटें बढ़ गई हैं। एससी में पहले 42 थी, इस बार एक सौ सत्तानवे, एसटी में 19 थी, इस बार 143। तो यूआर और ओबीसी के मुकाबले अगर देखा जाए एससी एसटी में कई गुना सीटें बढ़ गई हैं। अब आगे चलते हैं। देखो क्वालिफाइंग मार्क्स आपको पता होगा, यूआर के लिए 40%, ओबीसी के लिए 35 और अदर्स के लिए यानी एससी एसटी या जो भी हैं उनके लिए 30%। तो इतने मार्क्स तो आपको चाहिए ही चाहिए एटलीस्ट कि आपका नाम आ जाए कट ऑफ में। तो दोनों पार्ट में आपको 40-40 नंबर तो लाने ही पड़ेंगे, वरना आप क्लियर नहीं होंगे, आपको वहीं रोक दिया जाएगा। ठीक है, प्रीवियस ईयर कट ऑफ की अगर बात करें तो यूआर की 82.05 थी, ओबीसी की ऑलमोस्ट यूआर के बराबर 81.41, एससी की काफ़ी नीचे थी 60.78 और एसटी की 73.32, क्योंकि एसटी की सीटें भी काफ़ी कम थी, है ना, तो काफ़ी कम कट ऑफ गई थी। अब हम बात करते हैं थोड़ा आगे। देखो काफ़ी सारे बच्चों के क्वेश्चन होंगे, क्या नॉर्मलाइजेशन होगा, क्या जो मिनिमम क्वालिफाइंग क्राइटेरिया है उसे रिलैक्सेशन दिया जाएगा। क्राइटेरिया की स्पेलिंग ठीक कर लेना, यहाँ पे गलत हो गई है, सी आर आई होता है। एक और क्वेश्चन होगा, क्या सीटें खाली जा सकती हैं? तो नॉर्मलाइजेशन की अगर बात करें तो डेटा के अभाव में हम नॉर्मलाइजेशन का नहीं बता सकते, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन का सीन क्या होता है, सारी शिफ्टों का एवरेज निकाला जाता है, एवरेज स्कोर क्या है, उसके बाद में डेविएशन देखा जाता है कितना डेविएशन है शिफ्टों में। अगर कुछ ज़्यादा डेविएशन है तो उसी हिसाब से एक मल्टीप्लिकेशन फैक्टर बनाया जाता है जो हर शिफ्ट में पॉजिटिव या नेगेटिव करके मार्क्स को इंक्रीज़ या डिक्रीज़ करता है। तो वो डेटा के अभाव में हम नहीं बता सकते, ना ही कोई और बता सकता है। क्राइटेरिया रिलैक्सेशन की अगर बात करें, जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स हैं कि 40%, 35%, 30%, कोई बच्चा कहेगा मेरे 20 नंबर बन रहे, क्या मैं क्वालिफाई कर सकता हूँ? बिल्कुल नहीं कर सकते। जहाँ तक हम DSSSB को देखते आए हैं कि वो रिलैक्सेशन नहीं देती है। हाँ, अगर कोई एक्सट्रीम केस हो गया तो शायद DSSSB relaxation दे दे, लेकिन अभी तक कोई ऐसे आसार नहीं है कि रिलैक्सेशन दे दे। सीटें खाली जा सकती हैं क्या? नहीं जा सकती। बिल्कुल जा सकती हैं, पिछले कुछ एग्जाम्स में सीटें खाली भी गई हैं। अगर उन्हें उतने बच्चे नहीं मिले, सफिशिएंट नंबर ऑफ बच्चे नहीं मिले जो 40%, 35%, 30% कट ऑफ को क्वालिफाई करे, तो सीटें खाली चली जाती हैं। ठीक है, तो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स तो आपको लाने ही पड़ेंगे।
उसके बाद में एक क्वेश्चन ये हो सकता है कि हमारे नॉर्मलाइजेशन से पहले फोर्टी परसेंट होने चाहिए बाद में। तो नॉर्मलाइजेशन होने के बाद, अगर नॉर्मलाइजेशन होता है उसके बाद में आपके फोर्टी परसेंट होने चाहिए, ठीक है, यू आर में, ओ बी सी में थर्टी फाइव और बाकियों में थर्टी परसेंट। अगर बात करें एक्सपेक्टेड कट ऑफ की, तो यू आर की नाइन्टी टू से लेके नाइन्टी सेवन के बीच में रहने वाली है, ओ बी सी की एट्टी फोर से लेके एट्टी फाइव तक, एस सी की सिक्सटी फाइव से लेके सिक्सटी सेवन तक, एस टी की साठ से बासठ के बीच में रहने वाली है। एक और मैं इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहता हूँ, ये कट ऑफ एग्जैक्ट नहीं है, it is subject to variation, क्योंकि हमारे पास देखो डेटा नहीं है, हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इतनी जाएगी, हो सकता है इससे थोड़ी बहुत ऊपर, हो सकता है इससे थोड़ी बहुत नीचे। तो इसमें लड़ाई वाली कोई बात नहीं है कि आपने इतनी बताई थी इतनी चली गई, हम बस एक्सपेक्ट कर रहे हैं इतनी जा सकती है, पिछले साल के हिसाब से कंपेयर करके, नंबर ऑफ सीट्स कंपेयर करके और कुछ बच्चों का रिव्यू लेके। नॉर्मलाइजेशन भी काफ़ी हद तक अफेक्ट करेगा चीज़ों को, अगर होता है, अगर नहीं होता है तो कोई बात ही नहीं है। तो दोस्तों ये था मेरा एनालिसिस। अगर आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ का एनालिसिस ठीक लगा हो, अच्छा लगा हो, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर कर सकते हैं आप अपने दोस्तों में, जिस किसी ने भी tgt maths male का एग्ज़ाम दिया हो उसके साथ में शेयर कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमें मोटिवेशन मिलता रहेगा और अच्छी अच्छी वीडियोस लाने के लिए। आपकी कोई भी क्वेरी है कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, Telegram पे फॉलो कर लीजिए, वहाँ पे ग्रुप है, वहाँ पे मैं क्वेरीज के आंसर देता रहता हूँ। आपकी कोई भी क्वेश्चन है सॉल्व करवाने हैं या कोई भी डाउट हो आप वहाँ पे क्लियर कर सकते हैं। और अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो ईमेल भी कर सकते हैं, ईमेल आईडी दी हुई है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।